नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama TV पे। मैं पूनम आपके
Popular reality show Bigg Boss OTT का तीसरा सीजन इन दिनों जियो सिनेमा पर स्ट्रीम हो रहा है। लगातार होते लड़ाई झगड़ों के चलते शो विवादों में बना हुआ था। इसी बीच शो के मौजूदा कंटेस्टेंट अरमान मलिक और उनकी पत्नी कृतिका मलिक का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। वीडियो में दोनों घर में रोमांस करते दिखे हैं। वीडियो वायरल होने के बाद शिवसेना नेता और पार्टी प्रवक्ता डॉक्टर मनीषा कायंदे ने बिग बॉस के मेकर्स पर अश्लील कंटेंट परोसने के आरोप लगाते हुए लीगल एक्शन किए जाने की मांग की थी। विवादों के बीच जियो सिनेमा द्वारा ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी किया गया, जिसमें मेकर्स ने शो पर लगा रहे आरोपों का निराधार बताया। हाल ही में आए जियो सिनेमा के ऑफिशियल स्टेटमेंट में कहा गया है, जियो सिनेमा ऐप स्ट्रीम होने वाले हर तरह के कंटेंट पर क्वालिटी के मद्देनजर बारीकी से नजर रखता है। इसके लिए स्ट्रिक्ट प्रोग्रामिंग स्टैंडर्ड और गाइडलाइन है। बिग बॉस OTT जो जियो सिनेमा पर स्ट्रीम होता है, उसमें इस तरह का कोई कंटेंट नहीं है जो अश्लील कंटेंट हो। जो अश्लील कंटेंट वाली वीडियो क्लिप सर्कुलेट की जा रही है, उसमें काट-छाट की गई है जो फेक है। हम जियो सिनेमा की अखंडता और दर्शकों के भरोसे की रक्षा करते हैं। इस तरह की फर्जी वीडियो का आना बेहद चिंता का विषय है। जियो सिनेमा द्वारा जारी किए गए स्टेटमेंट में ये भी साफ किया गया कि जियो सिनेमा की टीम फेक वीडियो बनाने वाले की तलाश में है। बिग बॉस OTT की छवि खराब करने के आरोप में उस शख्स के खिलाफ लीगल एक्शन लिया जाएगा। बीते कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर अरमान मलिक और कृतिका मलिक का एक वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में दिखाया गया है कि कपल घर की लाइट्स बंद होने के बाद कंबल में रोमांटिक हो रहे हैं। वीडियो के वायरल होने के बाद शिवसेना एकनाथ शिंदे की प्रवक्ता और नेता डॉक्टर मनीषा कायंदे ने शो के खिलाफ लीगल एक्शन लेने की मांग की। उन्होंने आरोप लगाया है कि शो में अश्लील कंटेंट दिखाया जा रहा है। लीगल एक्शन लिए जाने की मांग के साथ मनीषा कायंदे ने 22 जुलाई को मुंबई पुलिस कमिश्नर विवेक फंसालकर से भी मुलाकात की। रिपोर्ट्स की माने तो जो वीडियो अरमान मलिक का बताया जा रहा है वह बिग बॉस OTT 3 का नहीं बल्कि बिग ब्रदर शो का है। इसे जोड़ तोड़कर बनाया गया है।
इसी के साथ बने रहे Raaznama TV के साथ। धन्यवाद।